How are you मेरे प्यारे बच्चों? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपने घरों में। तो हम आज करेंगे पृथ्वी के बारे में। पृथ्वी क्या है बच्चों? पृथ्वी क्या है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। पृथ्वी को अर्थ कहते हैं, earth is a blue planet, ठीक है, नीला ग्रह। क्या है पृथ्वी? सूर्य से दूरी के हिसाब से पृथ्वी क्या है? तीसरा ग्रह है। ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। कौन सा ग्रह है? पाँचवें नंबर का सबसे बड़ा ग्रह है। ये ध्रुवों के पास छोटी सी थोड़ी चपटी है। ये ध्रुवों से थोड़ी सी चपटी है। कौन? पृथ्वी। कैसे ध्रुवों से चपटी है? देखो, पृथ्वी ऐसी है, ऐसी है पृथ्वी, आपको लगता है गोल है, पर पूरी पृथ्वी गोल नहीं है। पृथ्वी ध्रुवों के पास, ध्रुव मतलब ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, यहाँ से क्या है, थोड़ी सी चपटी है पृथ्वी, ठीक है। यही कारण है इसको आकार को भू आभ कहा जाता है। इसके आकार को क्या कहा जाता है? भू आभ। और इंग्लिश में क्या कहेंगे? जियोरॉइड। और भू आभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान, ठीक है। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ संभवतः केवल पृथ्वी पे ही पाई जाती है। पृथ्वी पे क्या पाया जाता है? जल पाया जाता है, हवा है, जो कि किसके लिए ज़रूरी है? जीवन के लिए संभव है। पृथ्वी ना तो अधिक गर्म है ना ही अधिक ठंडी है। यहाँ पानी एवं वायु उपस्थित है। मैंने अभी बताया जैसे air and water is necessary conditions for the life, ठीक है। तो पृथ्वी पे ही जल और पानी के कारण क्या संभव है? पानी और वायु के कारण क्या संभव है? जीवन संभव है, जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें कौन सी हैं? हमारी जो पृथ्वी पे रहते हैं वहाँ पे वायु है, हवा है, तो आवश्यक गैसें कौन सी हैं? जैसे ऑक्सीजन मौजूद है जिससे हम सांस लेते हैं। इन्हीं कारणों से पृथ्वी का सौरमंडल सबसे अद्भुत ग्रह है। पृथ्वी में और भी अन्य ग्रह हैं, सौरमंडल में और भी अन्य ग्रह हैं पृथ्वी के अलावा, जिन पर ऑक्सीजन की इतनी मात्रा नहीं है। ऑक्सीजन की कंडीशन पृथ्वी पर ही अवेलेबल है, इसके कारण पृथ्वी पर जीवन संभव है। अंतरिक्ष से दिखाई देने वाला दिखाई देने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई देती है, क्योंकि दो तिहाई सतह पानी से ढकी हुई है। पृथ्वी का बच्चों दो तिहाई जो सतह है, दो तिहाई भाग पानी से ढके होने के कारण पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। आई होप कि आपको पृथ्वी के बारे में ये जानकारी समझ में आई होगी। अब प्रकाश की गति लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति घंटा है। इस गति के बावजूद सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में कितना देर लगता है? आठ मिनट लग जाती हैं। पृथ्वी के प्रकाश को सूर्य पर पहुंचने में कितनी देर लगती है? आठ मिनट। रोचक तथ्य क्या है? अब रोचक तथ्य में देखते हैं, नील आर्मस्ट्रांग ऐसे पहले व्यक्ति थे जो 20 जुलाई 1969 को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर जिन्होंने क्या रखा था, अपना कदम रखा था, ठीक है। कौन थे सबसे पहले आदमी? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे चंद्रमा के बारे में। इंग्लिश में इसको कहते हैं नेचुरल सैटेलाइट, ठीक है, और हिंदी में कहते हैं एक उपग्रह। पृथ्वी का कौन सा उपग्रह है? पृथ्वी के पास एक ही अपना उपग्रह है, प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है, नेचुरल सैटेलाइट, ठीक है। इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का केवल क्या है, एक चौथाई है। मतलब व्यास होता है जैसे पृथ्वी की गो, गो गोलाई इतनी है, ठीक है, ये चंद्रमा पृथ्वी की गोलाई का कितना है, सिर्फ एक चौथाई भाग ही है, काफ़ी छोटा है पृथ्वी के मुकाबले में, ठीक है। ये इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक है। पृथ्वी हमारे आ, क्या है, पृथ्वी पृथ्वी पर जो सन, ये मून है, चंद्रमा है, ये अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा अदर सेलेस्टियल बॉडीज जो हैं, जो अन्य तारे हैं, अन्य जो चीज़ें हमें चमकती हुई रात को आकाश में दिखाई देती हैं, उनकी तुलना में चाँद क्या है, नज़दीक है हमारी पृथ्वी के, ठीक है। इसलिए ये हमें इतना बड़ा दिखाई देता है। यह हमसे लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर दूर है। आप अब आ, अब आप पृथ्वी से सूर्य और चंद्रमा की दूरियों की तुलना कर सकते हैं। मतलब हमने सूर्य की कितनी देखी दूरी, तीन लाख, प्रकाश की गति लगभग तीन लाख किलोमीटर में पहुंचती है। हमने लास्ट जो चार्ट देखा था, अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक चार्ट दिखाया था, उसमें सभी की दूरियां लिखी हुई थी। आप सूर्य की दूरी देख सकते हैं पृथ्वी से और चंद्रमा की दूरी देख सकते हैं, उसकी तुलना कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो रोचक तथ्यों के नीचे कुछ जानकारी दी हुई है, इसको अब हम पढ़ लेते हैं। उपग्रह एक खगोलीय पिंड होता है। उपग्रह क्या होता है? खगोलीय पिंड होता है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार से चक्कर लगाता है जिस प्रकार से ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। पृथ्वी क्या है? एक ग्रह है, ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ठीक है। और पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर कौन लगाता है? चंद्रमा लगाते हैं। और पृथ्वी अपनी दूरी पे घूमती घूमती सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। देखो ये तो सूर्य है, देखो ये सूर्य है, ठीक है, हमने ये सूर्य बनाया, ये हमारी पृथ्वी है, ये पृथ्वी का ऑर्बिट है। पृथ्वी अपनी दूरी पे घूमती घूमती घूमती, अपनी दूरी पे मतलब पृथ्वी अपने अक्ष पे घूमती है, अपने अक्ष पे घूमती हुई घूर्णन करती हुई सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है, ठीक है। और पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर कौन लगाता है? चंद्रमा लगाता है, ठीक है।
तो उपग्रह है चंद्रमा एक और एक खगोलीय पिंड है। चंद्र उपग्रह को क्या कहते हैं? खगोलीय पिंड कहते हैं। मानव निर्मित उपग्रह कौन से हैं? मानव निर्मित उपग्रह को कृत्रिम पिंड कहते हैं। वैज्ञानिकों द्वारा बनाया गया है। इसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए, जैसे इसको अंतरिक्ष में छोड़ दिया जाता है और इससे क्या होता है, अंतरिक्ष की जानकारी मिलती है वैज्ञानिकों को। ठीक है, रॉकेट के माध्यम से इनको अंतरिक्ष में छोड़ा जाता है। ठीक है, ये कृत्रिम पिंड होते हैं, मानव निर्मित होते हैं, साइंटिस्ट इनको बनाते हैं। अब अंतरिक्ष में कुछ जो पिंड छोड़े गए हैं, उपग्रह छोड़े गए हैं अंतरिक्ष में, उनके क्या नाम है? अंतरिक्ष में जो उपग्रह उपस्थित है उनके क्या नाम है? मानव निर्मित, उनका नाम है INSAT, I R S, ADUSAT. ये क्या है? मानव निर्मित कृत्रिम उपग्रह जो अंतरिक्ष में छोड़े गए हैं, ये वो हैं। आई होप आपकी आपको आज की क्लास में पृथ्वी और चंद्रमा के बारे में जो मैंने जानकारी दी है वो आपको समझ में आई होगी। हम कर रहे हैं कक्षा छः आठ एक भूगोल का पार्ट है ये, ठीक है। इसमें हम पृथ्वी की क्या स्थिति है हमारे सौर मंडल में, उसके बारे में हम पढ़ रहे थे। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन लगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you and have a nice day.